सारे उनके विधायक और मंत्री जो है पूर्व हो जाएंगे अगला चुनाव। अभी अगर चुनाव करा दीजिएगा तो एक भी कोई जीतने वाला है क्या भारतीय जनता पार्टी का? सब चौक चौराहे पे जाके पकौड़ा बेचेगा। हम तो आपसे निषाद आरक्षण मांग रहे हैं और आगे भी मांगते रहेंगे।
हम्म, हम्म।
और आप मांगे क्या? आप तो 2024 में बिहार से ही प्रधानमंत्री बन रहा है, तो वो वही कर देंगे, तो आपसे कुछ मांगेंगे आप? आपसे कुछ मांगना ही नहीं है।
फिर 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 झूठ बोल दिया आप। नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनेंगे।
क्यों नहीं बनेंगे? क्यों नहीं बनेंगे?
कौन बनाएगा?
इस देश को रोजगार चाहिए, पेट में पहले भोजन दीजिएगा तब ना भक्ति करेगा, तब ना वो बोलेगा जय श्री राम। पेट में खाने नहीं रहेगा तो क्या जय श्री राम बोलेगा? भीख नहीं मांग रहे हैं।
हम्म,
या पचहत्तर साल आजादी की हो चुकी है, ये अधिकार है, वो अधिकार को हम लोग मांग रहे हैं, वो अपना मेरा हक मांग रहे हैं, अपना मजदूरी मांग रहे हैं।
हम्म,
बाबा भीमराव अंबेडकर सब साहब भी लिख के गए थे जो संविधान लिखे थे, तो आप उस संविधान का पालन हो, उस संविधान के तहत जो है निषाद जाति को, भाई बहनों को आरक्षण मिले, इसकी हम लोग केंद्र से मांग कर रहे हैं। केंद्र अभी उसको दबा के रखी हुई है। जैसी करनी वैसी भरनी।
हाँ, हाँ,
नब्बे दिन पहले हमारे पार्टी को भारतीय जनता पार्टी तोड़ दिया, पूरा दुनिया ने देखा।
हम्म, हम्म,
एक गरीब अति पिछड़ो निषाद समाज और गरीब लोग का एक बैक बेंचर्स का पार्टी को बुरी तरह तोड़ दिया।
हम्म,
आज जोड़ के देख लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी कहाँ है। BJP का सब जगह डाबंगला चौराहे पर जाके रोड पर बैठा हुआ है।
हम्म, हम्म,
हमारे पार्टी को जिस तरह से खत्म करने की कोशिश की गई, लेकिन आप तो हमारा चाबी लेके भाग गए, ताला तो हमारे पास है, वोट है ना भाई वीआईपी के पास, वोट को नहीं ना ले जा पाए, आप हमारे विधायक को लेके चले गए।
हम्म, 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 हम्म,
सावन के महीने में हर हर महादेव जो हैं निषाद शिखर पे बैठे हुए हैं मानसरोवर पे, वो ऊपर से देख रहे हैं, तो वहां से वो आदेश कर दिए कि तुम वीआईपी को तोड़ दिए और तुम लोग को भी बेरोजगार नीतीश कुमार जी कर दिए।
हम्म, हाँ, हम्म, हम्म, हम्म। सरकार गिर रही थी भाजपा और जदयू की, माछ भात खिला रहे थे मुकेश सहनी। मुकेश सहनी जिस जिसको इंटरव्यू दिए उसमें इतना मुस्कुरा रहे थे जैसे लग रहा था मुकेश सहनी उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ले रहे हो। लेकिन असलियत ये है कि आज दो बजे तेजस्वी यादव उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ले चुके हैं। लेकिन एक सवाल जो बच जाता है वो ये कि जब भाजपा और जदयू की सरकार गिर रही थी तो वीआईपी पार्टी वाले माछ भात का पार्टी देने का ऐलान क्यों कर रहे थे? और यही जवाब जानने के लिए हम चले आए Dev Jyoti जी के पास और ये रहे इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी। आप लोग कहाँ इतना खुश हैं? आप कहाँ माछ भात खिलाइएगा?
ये कहावत है कि जैसी करनी वैसी भरनी।
हाँ, हाँ,
नब्बे दिन पहले हमारे पार्टी को भारतीय जनता पार्टी तोड़ दिया, पूरा दुनिया ने देखा।
हम्म, हम्म,
एक गरीब अति पिछड़ो निषाद समाज और गरीब लोग का एक बैक बेंचर्स का पार्टी को बुरी तरह तोड़ दिया।
हम्म,
आज जोड़ के देख लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी कहाँ है। BJP का सब जगह डाबंगला चौराहे पर जाके रोड पर बैठा हुआ है।
हम्म, हम्म,
सारा नेता जो है डाबंगला चौराहा पे बैठा हुआ है, जाके रोड पे जिंदाबाद मुर्दाबाद कर रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो किसी के साथ गलत करना नहीं चाहिए। हमारी पार्टी को जिस तरह से तोड़ा गया, हमारे पार्टी को जिस तरह से ख़त्म करने की कोशिश की गई, लेकिन आप तो हमारा चाबी लेके भाग गए, ताला तो हमारे पास है, वोट है ना भाई वीआईपी के पास, वोट को नहीं ना ले जा पाए, आप हमारे विधायक को लेके चले गए।
हम्म। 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 हम्म।
आज के दिन में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की राजनीति राजनीतिक बिहार में लोग हंस हंसने के पोजीशन में हैं, सारे उनके विधायक और मंत्री जो है पूर्व हो जाएंगे अगला चुनाव। अभी अगर चुनाव करा दीजिएगा तो एक भी कोई जीतने वाला है क्या भारतीय जनता पार्टी का? सब चौक चौराहे पे जाके पकौड़ा बेचेगा।
हम्म। ये बताइए हमको कि मुकेश सहनी और आपकी पार्टी को इसमें क्या फायदा हो गया? आप लोग काहे इतना हंस रहे हैं? ठीक है, ये बात तो आप समझ गए कि आपका पार्टी तोड़ा तो उसका पार्टी टूट गया, लेकिन माछ भात वाला इतना खुशी कहाँ है?
हंस इसी रहे हैं कि सावन के महीने में हर हर महादेव जो हैं निषाद शिखर पे बैठे हुए हैं मानसरोवर पे, वो ऊपर से देख रहे हैं, तो वहाँ से वो आदेश कर दिए कि तुम वीआईपी को तोड़ दिए और तुम लोग को भी बेरोजगार नीतीश कुमार जी कर दिए।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। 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 तो देव जी आपके पास क्या है? अगर उस, उन, उन लोग के पास कुछ नहीं है तो आपके पास भी तो कुछ नहीं है।
हमारे पास क्या नहीं है, हमारे पास वोट है, हमारे पास अति पिछड़ों की वोट है, हमारे साथ निषाद समाज का हर एक भाई बहन हमारे लेके खड़ा है, नीतीश कुमार जी के पीछे हम लोग लाठी लेके खड़ा हैं। हमारा वोट कहाँ से चला जाएगा भाई? हम पंद्रह परसेंट वोट की दावेदारी करते हैं, हम बोचाहा में तीस हजार वोट लाए हैं।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी अकेले जो है मतलब ये ऐसा है वो किया कि बेबी कुमारी बेबी कुमारी बेबी कुमारी बेबी कुमारी, अरे ठीक है भाई बेबी कुमारी लगा कि बेबी कुमारी जी को मुख्यमंत्री में दावेदारी कर देगा, और लाया वहां पे बयालीस हजार वोट लाया।
हम्म।
बताइए, पचहत्तर साल पुरानी पार्टी भारतीय जनता पार्टी,
हम्म।
विश्व की सबसे बड़ी पार्टी, पैसा में भी सबसे बड़ी पार्टी, और वीआईपी से लड़ रही है। हम भैया आपका क्या बिगाड़े थे? हम तो आपसे निषाद आरक्षण मांग रहे हैं और आगे भी मांगते रहेंगे।
हम्म। हम्म।
और आप मांगे क्या? आप तो 2024 में बिहार से ही प्रधानमंत्री बन रहा है, तो वो वही कर देंगे, तो आपसे कुछ नहीं मांगेंगे। आप आपसे कुछ नहीं मांगना ही नहीं है।
फिर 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 झूठ बोल दिया आप। नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनेंगे।
क्यों नहीं बनेंगे? क्यों नहीं बनेंगे?
कौन बनाएगा?
इस देश की महान जनता बनाएगा। ठगे गए हैं भारतीय जनता पार्टी, जिस तरह से लोगों को ठग रही है, जिस तरह से लोगों को बेरोजगारी, जिस तरह से महंगाई, ये सब भूलने वाली चीज नहीं है।
हाँ।
पचहत्तर साल में इस देश ने इतनी महंगाई नहीं देखी है, पचहत्तर साल में इतनी बेरोजगारी नहीं देखी है। आप इतिहास के आप उलट उलट लीजिए, गूगल खोल दीजिए, दो करोड़ लोग पिछले महीना बेरोजगार हुआ है इस देश में।
इस देश को रोजगार चाहिए। पेट में पहले भोजन दीजिएगा तब ना भक्ति करेगा, तब ना वो बोलेगा जय श्री राम। पेट में खाने नहीं रहेगा तो क्या जय श्री राम बोलेगा।
सरकार गिरा तो मुकेश सहनी का बयान आया कि बिहार एक नई नीति और नई दिशा दे रहा है देश को, कैसे दे रहा है?
एकदम दिशा दे रहा है।
कैसे?
आदरणीय नीतीश कुमार जी बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं हमारे, हमारे हमारा वीआईपी का हर एक कैडर, हर एक लोग हमारे पार्टी से जिससे आस्था रखता है, हमारे आदरणीय सन ऑफ मल्लाह मुकेश सहनी जी पे जो आस्था रखता है, सारे लोग हम लोग दुआ कर रहे हैं कि 2024 में नीतीश कुमार जी इस देश के प्रधानमंत्री बने।
हम्म हम्म। अच्छा, नीतीश कुमार जब शपथ लिए उसके बाद पता एगो बयान दिए हैं, बोले हैं कि जो 2014 में आया था वो 2024 में नहीं आएगा। ये भी बोले हैं कि हम 24 में रहे चाहे नहीं रहे, नरेंद्र मोदी 24 में नहीं रहेंगे।
सही मतलब नीतीश कुमार जी जो हैं सही बोले हैं।
हम्म हम्म
आज के दिन में विकास की पटरी आदरणीय तेजस्वी यादव जी, आदरणीय नीतीश कुमार जी के साथ जो अभी नई जो सरकार बनी है, आप देखिएगा पिछला जो काल में जो हुआ और ये छः महीने में देखिएगा कि दोनों का आप कंपैरिजन कर लीजिएगा कि वो तीन चार साल में नहीं हुआ जितना ये छः महीने में आपका वर्क डिलीवर करके ये दोनों देंगे।
हम्म। अच्छा हाँ।
लेकिन केंद्र जो है कांटा नहीं बिछाए।
अच्छा, आदरणीय तेजस्वी जी कैसे हो गए? तेजस्वी जी तो भरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपके सन ऑफ मल्लाह भाग आए थे बाहर।
हमारा पिछला क्या हुआ था नहीं हुआ था, हमको निषाद आरक्षण देने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने लालच दिया कि आपको निषाद आरक्षण दे देंगे।
ठीक है।
फिर से हम बोल रहे हैं कि आदरणीय नीतीश कुमार जी ने अनुशंसा किया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक उसको दबा के बैठी हुई है।
हम्म। हम्म।
झारखंड, बिहार, बंगाल, झारखंड, बिहार, बंगाल, उत्तर प्रदेश, ये चारों जगह जो है, मतलब बंगाल और दिल्ली में जिस तरह से आरक्षण है उस तरह से झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश में हम लोग हम लोग मांग रहे हैं और हम लोग कोई भीख नहीं मांग रहे हैं।
हम्म। आप लोग चाहिए। हम्म। हम्म।
या पचहत्तर साल आज़ादी की हो चुकी है, ये अधिकार है, वो अधिकार को हम लोग मांग रहे हैं, वो अपना मेरा हक मांग रहे हैं, अपना मजदूरी मांग रहे हैं।
हम्म।
बाबा भीमराव अंबेडकर सब साहब भी लिख के गए थे जो संविधान लिखे थे, तो आप उस संविधान का पालन हो, उस संविधान के तहत जो है निषाद जाति को, भाई बहनों को आरक्षण मिले, इसकी हम लोग केंद्र से मांग कर रहे हैं। केंद्र अभी उसको दबा के रखी हुई है।
आखिरी सवाल, सरकार बन गया, नीतीश जी तेजस्वी जी का ताजपोशी हो गया, अब मुकेश सहनी का स्टैंड कहाँ है, वो कहाँ खड़े हैं, कैसे वोट आएगा, क्या है प्लान 24-25 का?
अभी चुनाव करा दीजिए,
तो जीत जाइएगा आप।
कराइए ना, कितना वोट आता है, क्या होता है पता चल जाएगा। लोगों को बोचहा में देखी ना लिया भाई कितना वोट आ रहा है। एक आदमी का चेहरा में तीस हजार वोट आ रहा है, अठारह परसेंट वोट हम ले आए। अब बयालीस हजार वोट लाई भारतीय जनता पार्टी, पूरा विधायक, मंत्री, एमएलए सब लेके झंडा डंडा ले ले सब कैंप कर गया। उसके बाद तो आप देखबे किए हैं कि आदरणीय मुजफ्फरपुर के सांसद और भी लोग जो है गए हुए थे, सबको जनता ने जूता का माला लेके दौड़ा भाग गया, उसका एक गांव से दूसरा गांव जा ही नहीं पाया। इस ये देश रोजगार मांग रहा है। ये देश को अभी तुरंत जो है आपको महंगाई पे कंट्रोल करना है। महंगाई पे अगर कंट्रोल नहीं कर पाएगा तो देश खत्म हो जाएगा।
आप क्या अब क्या कर रहे हैं, प्लान क्या है आपका? सरकार तो बन गया, अब क्या, आप क्या करेंगे अब?
हम हम लोग नीतीश कुमार जी के साथ खड़े हैं और नीतीश कुमार जी के साथ आगे भी राजनीति करेंगे और नीतीश कुमार जी को किस तरह से नीतीश कुमार जी देश का 2024 में अगला प्रधानमंत्री बने, उसकी हम लोग मनोकामना कर रहे हैं और उसकी हम लोग सारा पार्टी जोड़ देगा उनको प्रधानमंत्री बनाने के लिए।
हाँ। हाँ। चलिए, देव ज्योति थे। मिला जुला कर बात यही है कि बिहार के सारे विपक्ष की जो पार्टियां हैं, सात पार्टियां तो डायरेक्टली गठबंधन में हैं और उसके अलावा इनकी भी पार्टी ये साफ साफ कह रही है कि नीतीश कुमार के साथ कदम से कदम मिलाकर चलेंगे, उनके पीछे लाठी लेकर खड़े हैं और इनकी मनोकामना ये है कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बन जाए। मुकेश सहनी क्या बनेंगे सर?
मुकेश सहनी जी,
हम्म।
मुकेश सहनी जी जिस तरह से जनता को सेवा कर रहे हैं, अति पिछड़ों की राजनीति कर रहे हैं, हम लोग उसी तरह से राजनीति करेंगे।
हम्म। हम्म।
हम लोग कोई पद के लिए तो कुछ इस तरह का हम लोग का कोई रहा नहीं कि पद दे दीजिए तो मंत्री बना दीजिए तो एमपी बना दीजिए, इस तरह से रहा नहीं।
हम्म।
जयप्रकाश जी, जयप्रकाश नारायण जिस जिसके आंदोलन में नीतीश कुमार जी भी राजनीति की है, आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी भी राजनीति की है, वो कभी किसी हाउस के मेंबर थे क्या, किसी विधायक थे क्या, एमपी थे क्या?
हम्म। हम्म।
लेकिन जेपी जो है आज के दिन में भी और एक हज़ार साल के बाद भी, भी जेपी को लोग याद करेगा।
चलिए चलिए, ये बात तो सही बोले। जय जयप्रकाश नारायण आज से एक हज़ार साल बाद भी प्रासंगिक रहेंगे। बहरहाल सरकार बन गई है, वीआईपी पार्टी का स्टैंड भी यही है कि वो लोग नीतीश कुमार के साथ खड़े हैं। बहरहाल 24 और 25 की राजनीति क्या होती है, बिहार की जितनी पार्टियां हैं वो कैसे अपना अपना अलग अलग रुख अपनाती हैं या फिर एक साथ मिलकर राजनीति करती हैं, जैसा कि नीतीश कुमार ने आज कहा है, ये सब भविष्य के गर्भ में है, लेकिन जो भी होगा हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। बाकी शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए देवज्योति जी। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, मेरा नाम prashant rai है, बहुत बहुत धन्यवाद।